तो दोस्तों आज 16 नवंबर 2022 बात करेंगे इस वीडियो पे कल यानी 17 नवंबर के लिए टोटल तीन ऐसे fundamental strong multi bagger share मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस वीडियो में, जहां पे आपको कल जरूर बाई करना चाहिए। अब चलिए फटाफट देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंपनी का शेयर कौन कौन सी लेवल पे मैं आपको रिकमेंड दे रहा हूं बाई करने के लिए। बट उसके पहले थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट का भी हालचाल देख लेते हैं। अच्छा, ग्लोबल मार्केट जानने से पहले एक और अपडेट मैं आपको दे देता हूँ। कुछ टाइम पहले ही जो कि यूएस का रिटेल सेल्स का डेटा आया, जिस वजह से बेसिकली आज मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत कमजोरी भी देखने को मिला, क्योंकि जो एक्सपेक्टेशन था उससे थोड़ा सा लोअर हमें देखने को मिला सेल्स का रिपोर्ट। जिस वजह से देखिए अभी ऑलमोस्ट ग्यारह बज के छब्बीस मिनट पे DOW JONES थोड़ा बहुत हमें कमजोरी के साथ ट्रेड करता हुआ नजर आया। बट नैस्डैक की अगर हम बात करें, यहाँ पे सिचुएशन कुछ अलग है। नैस्डैक मतलब जिसके अंदर most of the tech sector या आईटी सेक्टर लिस्टेड है, यहाँ पे लगभग सेम टू सेम टाइम पे ऑलमोस्ट 1.30% डाउन ट्रेड कर रहा है नैस्डैक। तो इसी लेवल के आसपास अगर क्लोजिंग दिया तो ऑब्वियसली कल इंडियन आईटी मार्केट के अंदर भी गिरावट होने का चांस है और इंडियन मार्केट के अंदर भी थोड़ा बहुत कमजोर रहने का चांस है। इन केस दोस्तों अगर एंड होते होते रिकवर कर गया तो उस केस में जो मामला कुछ अलग हो सकता है, मतलब थोड़ा बहुत पॉजिटिव में ओपन होने का चांस है इंडियन मार्केट। यूरोपियन इंडेक्स की अगर हम बात करें, यहाँ पे सिचुएशन थोड़ा अलग है, क्योंकि डैक्स जिसके अंदर मतलब जर्मनी का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स, यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट एक परसेंट गिरावट चल रहा है। एफ टी एस ई हंड्रेड यहाँ पे भी थोड़ा बहुत कमजोरी, सी एस ई फोर्टी से लेके Euro Stoxx fifty, F T S E M I B, I B X thirty five, almost सारे के सारे इंडेक्स दोस्तों आज की डेट पे रेड में ट्रेड कर रहा है। निफ्टी फिफ्टी की अगर हम बात करें, आज की डेट में जहाँ पे क्लोजिंग दिया ऑलमोस्ट फ्लैट पे अठारह हज़ार चार सौ नौ पॉइंट पे। अभी निफ्टी फ्यूचर भी कोई खास तेज़ी या पॉजिटिव देखने को नहीं मिला, फिलहाल अठारह हज़ार चार सौ चौबीस पॉइंट पे ट्रेड कर रहा है। डॉलर इंडेक्स की बात करें, काफ़ी स्टेबल है एक सौ छः, एक सौ छः के आसपास। बट बात यह है कि इंडियन करेंसी फिर से हमें वैल्यू गिरता हुआ नजर आया, जैसे कि आप, आप देख सकते हो यूएसडी के अगेंस्ट में जहाँ पे एक दो, एक दो दिन पहले ही हमने देखा था एट्टी पॉइंट समथिंग पहुंच गया था। आज की डेट पे अभी अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो लाइव एकदम ट्रेड हो रहा है 81.457 के आसपास। तो डेफिनेटली देखिए इस टाइप की अगर थोड़ा बहुत कमजोरी हुआ तो ऑब्वियसली वो इंडियन इकोनॉमी के लिए तो अच्छी बात नहीं है, कोई भी देश का जो करेंसी नीचे की तरफ मूव करना। साथ ही साथ दोस्तों कमोडिटी मार्केट का भी अपडेट दे देता हूँ। तो फिलहाल कमोडिटी मार्केट में ब्रेंट क्रूड और क्रूड ऑयल के अंदर थोड़ा बहुत गिरावट हुआ, ये अच्छी बात है। ब्रेंट क्रूड के अंदर दो परसेंट और क्रूड ऑयल के अंदर लगभग ढाई परसेंट के आसपास गिरावट चल रहा है। बाकी अगर हम बात करें नेचुरल गैस के अंदर भी गिरावट हुआ है। तो बात कुछ ऐसा है कि लास्ट नाइट को ऐसा हुआ था कि एक रशियन मिसाइल ने पोलैंड, जो कि एक नेटो वाला मतलब नेटो कंट्रीज़ है, ठीक है, नेटो में शामिल है पोलैंड, उसके अंदर आके हमला किया और वहाँ पे दो लोगों का जान भी गंवा बैठा, तो जिस वजह से मामला कुछ गर्म हुआ है। बट उसके साथ साथ दोस्तों जो कि नेटो की ऑफिशियल की तरफ से ये स्टेटमेंट भी दिया है कि पोलैंड नेटो से missile landing was not Russian attack, मतलब ये जो अटैकिंग हुआ है लास्ट नाइट को, मतलब जो मिसाइल आके गिरा था जिसमें जो कि मेड इन रशिया था, वो मिसाइल दोस्तों रशिया ने अटैक नहीं किया। अब यहाँ पे बहुत लोगों को ये भी लग रहा है कि हो सकता है कि ये यूक्रेन का ही कोई चाल है। इवन मुझे भी ऐसा ही लग रहा है कि यूक्रेन का कोई चाल है, क्योंकि यूक्रेन के पास आज की डेट पे देखिए अगर हम बात करें आर्म्स सप्लाई काफ़ी कम हो चुका है, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज़ ने भी कम कर दिया, यूएस ने भी काफ़ी कम कर दिया, जिस वजह से यूक्रेन अभी ये कोशिश कर रहा है कि कैसे भी करके रशिया को जो कि नेटो के साथ एकदम आमने सामने करा दे। तो जिस वजह से हो सकता है कि ये एक प्लान है यूक्रेन का, तो कुछ भी हो सकता है। फिलहाल दोस्तों मामला कुछ गर्म है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर और ये दो इंपॉर्टेंट अपडेट था जो कि आपके साथ मैं शेयर किया। फिलहाल इसके ऊपर अभी कोई आ, मतलब यहाँ पे एकदम से रशिया ही अटैक किया ऐसा कोई खबर निकल के नहीं आ रहा है। जो ऑफिशियल नेटो और पोलैंड की तरफ से अपडेट है कि ये रशियन अटैक नहीं है, एकदम क्लियर कट स्टेटमेंट दे दिया। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंपनी का शेयर जो कि मैं आपको कल रिकमेंड कर रहा हूँ बाई करने के लिए। अच्छा, उसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान में होना चाहिए कि कल वीकली एक्सपायरी है, तो जिस वजह से मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होने का चांस है, मार्केट के अंदर थोड़ा कमज़ोरी रहने का भी पूरा पूरा चांस है, जिस वजह से स्पेशली बिगिनर्स को या न्यू इन्वेस्टर्स को, न्यू ट्रेडर्स को मैं बार बार अलर्ट भी कर रहा हूँ कि गलती से कल एक दिन छोड़ दीजिए, कोई ट्रेड वगैरह नहीं लेंगे तो कोई बहुत बड़ा नुकसान भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि कल मार्केट वैसे भी बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहेगा। आज के डेट पे मार्केट मतलब इंडियन मार्केट काफ़ी हद तक ऊपर पहुंच चुका है, जिस वजह से काफ़ी रिस्क भी बन चुका है, तो ये चीज़ भी आपको दिमाग में जरूर होना चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंपनी का शेयर मैं आपको कल बाई करने का रिकमेंड दे रहा हूँ, कौन कौन सी लेवल पर। तो सबसे पहला शेयर दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ आईटी सेक्टर का एक बहुत बेहतरीन कंपनी केपीआई टेक्नोलॉजी। तो केपीआई टेक्नोलॉजी का रिजल्ट हमने देखा था कुछ टाइम पहले आउट हुआ था और रिजल्ट दोस्तों इस बार काफ़ी बढ़िया आया था। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, चाहे टोटल इनकम हो गया, नेट प्रॉफिट हो गया, अर्निंग पर शेयर हो गया या प्रॉफिट मार्जिन हो गया, हर एक सेगमेंट पे कंपनी अच्छा परफॉर्म किया था। उसके बाद अगर हम बात करें लास्ट एक महीने पे, देखिए रिजल्ट आउट हुआ था, उसके बाद ही शेयर के अंदर हमें लगातार कमजोरी या गिरावट देखने को मिला। यह मामूली सी बात है क्योंकि शेयर लगातार ऊपर जाते जाते देखिए एक टाइम पे यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग होना शुरू हुआ, तो अभी देखिए प्रॉफिट बुकिंग ही चल रहा है लगातार। छः महीने की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपको चीज़ कुछ अलग दिखेगा, जो चीज़ का मैं बात बोल रहा था कि शेयर देखिए हमेशा के लिए ऊपर नहीं जा सकता। सिंपल भाषा में लास्ट तीन से चार महीने पे देखिए शेयर ऑलमोस्ट 50-55% का रिटर्न दे चुका था, तो यहाँ से इस पर्टिकुलर पॉइंट से एक प्रॉफिट बुकिंग आना शुरू हो चुका है। बट ये प्रॉफिट बुकिंग दोस्तों अभी कहीं ना कहीं खत्म होता हुआ भी नजर आया, तो जिस वजह से यहाँ पे फिर से बाइंग लेवल के आसपास पहुंच चुका है। बाइंग लेवल कौन सा, तो देखिए लास्ट टाइम जब शेयर ऊपर जाके फिर से थोड़ा सपोर्ट मिला था, वो मिला था साढ़े छः सौ रुपये की लेवल पे। साढ़े छः सौ रुपये की लेवल ऐसा लेवल है, इसके पहले हमने देखा था बहुत बार रेजिस्टेंस भी फेस किया था। फाइनली जब इसके अंदर ब्रेकआउट आया, साढ़े छः सौ के ऊपर शेयर पहुंचा, तो उस पर्टिकुलर लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी बन चुका है kpit के शेयर के लिए। जिस वजह से मैं आपको बार बार रिकमेंड दे रहा हूँ इस टाइप की शेयर में इन्वेस्ट कीजिए। इवन इतना टफ सिचुएशन पे, इतना हाई वॉलेटाइल मार्केट में आप देख लीजिए लास्ट एक साल पे 44-45% का रिटर्न दे चुका है। पाँच साल की बात करें तो आप देख ही सकते हो अब 522% का रिटर्न दिया। इवन अगर हम बात करें इतना पुराना लिस्टेड कंपनी भी नहीं है, जब से लिस्ट हुआ नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन से लेकर अभी तक इतना शानदार रिटर्न कमा के दे दिया, वो भी अपने ऑल टाइम हाई से काफ़ी हद तक गिरावट पे मिल रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि कल अगर आपको kpit का शेयर साढ़े छः सौ, छः सौ साठ के अराउंड मिल जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे आप धीरे धीरे करके कम क्वांटिटी में, एकदम से कोई बहुत बड़ा बल्क में इन्वेस्ट मत करना, धीरे धीरे करके इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। अच्छा चलिए देखते हैं नेक्स्ट शेयर क्या है। नेक्स्ट शेयर है हमारे लिस्ट में डिक्सन टेक्नोलॉजी। आपको याद होगा कुछ दिन पहले भी मैं आपको रिकमेंड दिया था, तो कुछ दिन पहले कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था, तो यहाँ पे मार्जिन का एक छोटा मोटा इशू देखने को मिला। तो ऑब्वियसली आज की डेट पे सेवेंटी एटी परसेंट कंपनी का मार्जिन का इशू चल रहा है, ये कॉमन चीज़ है, इसमें उतना ज़्यादा चिंताजनक बात नहीं है। जैसे ग्लोबल मार्केट में सब कुछ ठीक हो जाएगा तो यहाँ पे भी आपको ठीक ठाक देखता हुआ नजर आएगा। टोटल इनकम के अंदर भी काफ़ी शानदार जंप था और नेट प्रॉफिट के अंदर भी काफ़ी शानदार जंप था। इवन अर्निंग पर शेयर भी कंपनी का काफ़ी अच्छा ग्रोथ हुआ।
Dixon टेक्नोलॉजी लास्ट पाँच दिन पे काफ़ी फ्लैट ट्रेड किया। एक महीने की बात करें तो देखिए शेयर ऊपर की तरफ मूव करते करते कहीं ना कहीं आज की डेट पे दोस्तों फिर से साढ़े चार हज़ार का जो इंपॉर्टेंट लेवल है उसी लेवल के आसपास पहुंचता हुआ नजर आया। इवन आज क्लोजिंग भी आप देख सकते हो साढ़े चार हज़ार से थोड़ा सा नीचे आके। तो आप यहाँ पे एक चीज़ ऑब्जर्व कीजिए कि जब शेयर साढ़े चार हज़ार के ऊपर नहीं था, बार बार हमने देखा था यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था शेयर। अब देखिए एक बार जैसे ही उसके ऊपर पहुँच चुका है, ये जो प्राइस आपको दिख रहा है ये बेसिकली दोस्तों क्लोजिंग प्राइस है और लास्ट जो ट्रेड प्राइस वो कुछ अलग है। वो देखना आप जो आपकी यहाँ पे यूज़ करते हैं आप डीमैट अकाउंट, वहाँ पे साढ़े चार हज़ार के ऊपर दिखाएगा। तो बेसिकली आज की डेट पे साढ़े चार हज़ार का जो बॉर्डर लाइन है एकदम बॉर्डर लाइन पे क्लोज दिया। तो जिस वजह से यहाँ पे मैं बार बार आपको रिकमेंड करूँ कि देखिए लॉन्ग टर्म के लिए कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर इंडियन जैसे कंट्री में बहुत ज़्यादा ग्रोथ है, जैसे कि डिफेंस सेक्टर हो गया, कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर हो गया, फाइव जी सेक्टर हो गया, इस टाइप के सेक्टर में काफ़ी पैसा बनेगा भी आगे आने वाले कुछ दिनों में। तो यहाँ पे आप धीरे धीरे करके इन्वेस्ट करना शुरू कर दीजिए, जैसे कि कुछ सालों के भीतर भीतर कितना शानदार कंपनी रिटर्न कमा के दिया। अच्छा, लास्ट एंड फाइनल शेयर पे चलेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना। लास्ट एंड फाइनल शेयर हमारे लिस्ट में डीवीज लैब, जो बेसिकली निफ्टी का एक शेयर है आज की डेट पे, इसके अंदर भी एक परसेंट डेढ़ परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। एक महीने की बात करें शेयर ऊपर की तरफ काफ़ी बढ़िया से ट्रेड करा था, उसके बाद जैसे ही रिजल्ट आउट हुआ शेयर ऑटोमेटिकली चौदह पंद्रह परसेंट क्रैश हो चुका है। और आज की डेट पे कहीं ना कहीं ये शेयर ओवर सोल्ड जोन के एकदम बॉर्डर लाइन पे खड़ा हुआ है। आर एस इंडेक्स लगभग लगभग थर्टी के आसपास पहुंच चुका है। तो यहाँ से दोस्तों कोई बहुत बड़ा गिरावट की उम्मीद नहीं है। अगर फर्दर गिरावट होता भी है तो पचास सौ पॉइंट की मैक्स टू मैक्स गिर सकता है। तो जिस वजह से यहाँ पे आप इन्वेस्ट करना अभी से शुरू करना शुरू, मतलब यहाँ पे इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो, फ्रेश पोजीशन बनाइए। बाकी दोस्तों थोड़ा पेशेंस भी रखिए, क्योंकि ये सारे जो लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बोल रहा हूँ, शॉर्ट टर्म पर्पस शेयर नहीं है। आप देख ही सकते हो लॉन्ग टर्म में कितना अच्छा रिटर्न कमा के दिया अपने शेयर होल्डर को। अच्छा, जाते आते एक बार मैं आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ फिलहाल क्या हाल है, तो देख लीजिए। थोड़ा बहुत और नीचे हमें देखने को मिला DOW JONES, नैस्डैक भी थोड़ा बहुत यहाँ पे ही ट्रेड करा है। एनीवे दिखा जाएगा जो भी होगा आज की डेट पे, जो कि रात को पता चल जाएगा। अगर पॉजिटिव में हुआ तो कल इंडियन मार्केट में पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव हुआ तो नेगेटिव आएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो के पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।